दोस्तों आप देख पाएंगे कि फिरोज भाई बहुत ही हेवी इंजन लगवाई हुए हैं आप लोग देखेंगे इसमें किलोसकर का इंजन 20HP का इंजन लगा हुआ है 20HP का डवल सिलेंडर इंजन बहुत ही बहतरी निंजन इस इंजन की खासियत आप लोग देख पाएंगे डवल सिलेंडर लगा रहता है और साथ में ब्लोवर भी लगा रहता है हवा के लिए ताकि इसमें गरम नहों दोस्तो नमस्कार मैं टैक्टर मोहन मिस्रा बिजनिस कोच एप मोटेबल स्बीकर मोहन से विडूट चैनल में आप सभी कार्दी रमन करता हूं दोस्तो जैसे कि आपको मालूम है हमारी कंपनी का उद्देश आप लोगों तक नई जानकारी देना है इसी कड़ी में आज आपको मैं नई जानकारी देने वाला हूँ सबसे पहले तो आपको बता दूँ यह जो मसीन जाने को तैयार है अकूला महराष्ट फिरोज भाई हमारे हैं जो बहुत पुराने ठेकेदार हैं जो वहां काम करवाते हैं आज मौलाना जाब आए हुए हैं उनके मसीन को लेने के लिए तो आई जानते हैं सर के बारे में कि सर कब से काम कर रहे हैं बहुत-बहुत धन्यवा सर आपको हमारी दर्सक बताएंगे सर आप लोगों घर कहां है और कब से लाइन में आया आप हम लोग अकोला महराष्ट से आये हैं मशीन लेने के लिए यह मशीन जो है हमारे ठेकेदार अकोला अकोट फाइल से हैं काफी ल पाइस से वसूल कर लेते हैं लेकिन अभी हमारा एक मश्वरा एक तैग हुआ तो हमने एक सर से बात्चीत किया था उसके बाद सर ने अच्छा रिस्पॉंद दिया हमको तो हमने मशीन वगेर से लेट दिये थे तो यह मशीन हमें बहुत पसंद आई थी और जिस सिस्टम से हमने बनाने के लिए वेड़ी से कहा था देट ने बिल्कुल हमारे मन के लाएक इस मशीन को पूरा कंप्लेट किया है इसमें कोई चीज की कोताई नहीं बरती है सबसे अच्छी चीज है कि स्पेक्टरी का एक सिस्टम है जो अगर कश्टमर हो तो एक मेहमान के तौर पे हैं सब्सक्राइब तो बाकाईदा इनकी कमपनी से आद्मी धर के लोग इनके लेने आते हैं पाकाईदा कमपनी तक ले जाते हैं रहने का इंतिजाम खाने का बहुत जबर दस्थे इतना बेश्ट के आद्मी का जो म bistring है वो बहुत शान्थ हो जाता है तो आप तमामी प्रण कंपनी जो गाजियाबाद में है रापता कर लीजी और लीजी आप हम भी संतुष्थ है और आप भी शंतुष्थ रहेंगे बहुत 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 दूबाद मोलाना साफ अपने सभी दर्शों के अनोद करना चाहूंगा कि यदि अप लोग फिरोज भाई के घर के आसपास जो भी हैं पचीस किलोमीटर, पचास किलोमीटर, सौ किलोमीटर वो लोग सर की मसीन से ज़रू ढलाई करा है उससे जो आपको फायदा होना है दोस्तों कि हंडी मझबूत होने करण इंजन मझबूत होने करण आपके घर में लीकेट की प्रॉब्लम नहीं आएगी कालम क्रेक नहीं होगा छट लीक नहीं होगा आपका घर मजबूत बनेगा दोस्तों जो घर बनता है जीवन में लोग एक बार बनबा पाते हैं ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके पास खुद का छट नसीब नहीं है लेकिन जो भाई भी अपना छट बनवाना चाहते हैं अपना घर बनवाना चाहते हैं फिरोज भाई की मसीन से डलाई कराईए और आपको हम दिखाते हैं कि जो अन्य मसीन है और फिरोज भाई की मसीन है इन दोनों में अंतर क्या है आप लोग खुद अंतर देखेंगे और समझ में आएगा कि जो मसीन मार्केट मिल रही है और जो मसीन ये है दोनों मसीनों में अंतर क्या है और आप लोगों को फिरोज भाई के मसीन से ही धलाई क्यों कराना चाहिए दोस्तो आए जानते मसीन की ख लगा हुआ है बीस एच्पी का डवल स्लेंडर इंजन बहुत ही बहतरी निंजन इस इंजन की खास्यत आप लोग देख पाएंगे डवल स्लेंडर लगा रहता है और साथ में ब्लोवर भी लगा रहता है हवा के लिए ताकि इसमें गरम नहों अब आप लोग सोच सकते हैं कि जिज़ सरगह लोग दस एच्पी इंजन लगाते हैं या बुजरात महराश्ड के बाद करूँ तो आठ एच्पी भी कभी कभी लगा देते हैं मैं दस हैश्पी कि बाद काुई का उन्जन लगाते हैं लेकिं फिरोज भाई इसमें 20 एच्पी का इंजन लगाएं उनकी सोच बहुत आगे है ताकि आप लोगों के काम को अच्छा कर सकें और जो साथ में चेंज किये हैं फिरोज भाई वो चेंज किये हैं उपर जो ड्रम लगाए हैं अपने डिवान पे 14 इंच का ड्रम लगवाई हुए हैं इससे मसीन की स्पीट बहुत ही ज़्यादा हो जाती है और कम समय पे ज़्यादा काम मिलता है और यहाँ पर जो ग्यार भी लगवाए हैं 32 दांटा का ग्यार लगवाई हुए हैं दोस्तो इस तरह है इन्हों ने अपने खुद के डिमांड से कुछ चीज़ें को चेंज कराया है और इससे मसीन की स्पीट बहुत ही स्पीड हो जाती है ब हभी लगा है एवी ड्यूटि हभ लगा है ल होते हैं आणड नट रहते हैं जब कि यहां पर बाकी एख़ा पांच नट रहेंगा चेिस है जो मुंद Śरेभ आदा के दोस्ता बहुत सारे फावजाए हैं जो आप पिछली वीडियो में देख चुके आप लोगोंने तक वीडियों never देख, पिछले वीडियो को जाकर देखें और जिन भाईयों के पास मशीरम से चल रही है, उन लोगोंसे अंडरोध है, कि वो लोग भी हमारे पुराने वीडियों जरूर देखें, और आने वाली बीडियो को भी देखें कि मसीन के रख रखाओ के लिए क्या-क्या जरूरी साधान्या होती है जिनको आप लोग बीडियो को देख के अपने मसीन को मेंटिनेंच कर सकते हैं और उसकी लाइफ को ज़ादा पढ़ा सकते हैं दोस्तो इस प्रकार ये मसीन अकोला महराष्ट जाने को तयार है जो बहुत ही हैवी मसीन है टूल बाक्स भी बहुत हैवी होता है साथ के हम लोग चैनल गरारी भी दिये हुए है ये देखेंगे आप बहुत ही हैवी मसीन जो अकोला महराष्ट जाने को तयार है दोस्तों आप लोग यदि मसीन लेना चाहते हैं आप हमारे फैक्टरी आईए और मसीन को बुक करिए लीजिए आप देखेंगे एक मसीन कुछ मसीन पेंट की हुई कुछ बिना पेंट की हाट ठेला भी आपको मिल जाएंगे सिंगल टायर में डवल टायर में साथ ही डिक्स भी कई सारे डिक्स हमेशा रेडी रहती हैं ताकि आप लोग कोई भी समान कर सकता है यहाँ पर सिंगल टायर भी होते हैं डवल टायर ठेले भी होते हैं आप लोग इससे लेके अपने काम को आगे कर सकते हैं इससे लेवर की बनती हैं ये मसीन भी आज गुजरात भावनगर जाने को तयार है जो आज ही ये गुजरात भावनगर के लिए जाएगी इस मसीन को भी आप देखेंगे कि बहुत ही हैवी टैर इसमें लगाया गया है इसमें तो टैर 916 का लगा हुआ है दोस्तो हम लोग कुछ न कुछ अलग करते हैं ताकि आप लोगों को नए समान की जानकारी हो सके आप लोग देख पाएंगे इसमें भी डबल लाग लगाया गया है इसमें इंजन 14 HP का लगा हुआ है दोस्तो आप लोग देख पाएंगे मसीने कैसे बनती हैं पूरी फैक्टरी अभी सुबह का समय हैं लोग अभ अलग ओरर चाहिए अपने साथ से ओरर चाहिए आप ओरर देगे मसीन मनवा सकते हैं आप लोग देख पाएंगे हाप बैग मसीन भी यह रेडी है लिप्ट मसीन एक बैग मसीने हर तराइक मसीने RM800 भी आप लोग बुक कर सकते हैं ले सकते हैं पुरा कम्प्लीट RM800 मसीने बनती हैं और निकलती हैं आप लोग भी RM800 लेना चाहते हैं तो मसीन को ले सकते हैं हर तरह की मसीने आपको फैक्टरिम मिलेगी मजबूत मशीने असली और मजबूत मशीने ग्राहक तक पहुंचाना है दोस्तो अभी आपने देखा कि मसीन कैसे बनती है और हमारे दियोए नंबर पर कॉल करके मसीन को बुक कर सकते हैं और मैं पुने दवात देना चाहूंगा आप हमारे हां आए और मसीन को लेके जा रहे हैं दोस्तो हमारी चैनल बनने नहने के लिए हमारे यूट्यूबरे है ता चाहि आप हमारे चाहिक के लिए नंबर के लिए और मैं आप हमारे लिए हेँ़ sanctा याप मत्रूम पिर आप्सितों अधयों ओ yarn